नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है Gold MCX में, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, गोल्ड के चार्ट पर अगर हम एक नज़र डालें तो मार्केट में एक फ्लैट ट्रेडिंग चल रही थी, प्राइसेस ना अब ऊपर की तरफ जा रहे थे ना नीचे की तरफ, पर मार्केट में जो इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ उसमें थोड़े से इंडिकेशन इस तरीके के आने लग गए थे कि प्राइसेस अब ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं। और एक चीज़ और थी कि मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग के साथ अपनी शुरुआत करी थी और जिसे पूरे के पूरे दिन मार्केट ने होल्ड करके रखा। हम यहाँ देख रहे हैं प्राइसेस ऊपर बढ़ते बढ़ते जो क्लोज हुए हैं वो बिल्कुल अपने टॉप पर क्लोज हुए हैं। 47,900 के ऊपर मार्केट ने होल्ड करके रखा और अपनी क्लोजिंग भी आ, कर दी। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस रहा 47,925। गोल्ड में आ, एक फैक्टर जो इन्वॉल्व है अभी भी वो है USD INR। उसमें अगर एक स्ट्रेंथ बनी रहती है अभी आगे के लिए भी तो प्राइसेस जो हैं वो काफ़ी अच्छे से अपने आप को स्ट्रांगली ऊपर के लेवल्स पर कंटिन्यू कर सकते हैं। लेवल्स की अभी हम बात करेंगे, पर अभी हम इसके एक ट्रेंड को समझने की कोशिश करते हैं और जो पिछला कुछ एक इसमें एक फॉर्मेशन बना है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, उसका भी अभी हम जिक्र करेंगे। थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो गोल्ड में एक सेलिंग थी, प्राइसेस नीचे। यहाँ तक का जो एक मोमेंटम था गोल्ड में वो ये था कि 550 को मार्केट ने ब्रेक कर रखा था, ठीक है। प्राइसेस ऊपर भले ही गए पर मार्केट में एक इस लेवल के नीचे मार्केट का बने रहना, फिर या तो हम ऐसे टाइम पर ये कर सकते हैं कि अपना नेक्स्ट लेवल का और सपोर्ट कंसिडर कर सकते हैं। वो नेक्स्ट लेवल पे था 47,250 और ये लास्ट सपोर्ट था 550 के भी बाद, ठीक है। ये आ, और ज़्यादा कंटिन्यू हो सकता था और ना कंटिन्यू होने के भी एक रीज़न नज़र आ रहा था, वो था सिल्वर को सपोर्ट मिलना, ठीक है। सिल्वर में कंटिन्यू से एक डाउन साइड थी, सिल्वर में सपोर्ट मिलता तो गोल्ड का कंटिन्यू रहना डाउन साइड के लिए वो थोड़ा सा एक डाउटफुल था। तो मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिखाई और उसके बाद जो इवनिंग सेशन जब स्टार्ट हुआ तो मार्केट ने और ज़्यादा स्ट्रेंथ की इंडिकेशन दे दी और प्राइसेस ऊपर। इस चीज़ के लिए मैंने मैसेज टेलीग्राम में भी ब्रॉडकास्ट किया था, वहाँ भी आपने शायद देखा होगा अगर आप टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए हैं। और थोड़ा सा अभी आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो गोल्ड के चार्ट में आपको इस करेक्शन के बाद एक साइडवेज ट्रेंड नज़र आ रहा है और इस साइडवेज ट्रेंड में ये एक सपोर्ट बना हुआ है जिसमें 250 इसका एक लास्ट सपोर्ट लेवल था, मतलब ये पूरी की पूरी सपोर्ट रेंज 250 पे ख़त्म हो रही है। प्राइसेस यहाँ से नीचे है, 550 के नीचे अगर ये इसी तरीके से होल्ड रहते, ठीक है, वो एक ही दिन मार्केट ने, वो भी क्लोजिंग के टाइम मार्केट ने इस तरीके का एक रिएक्शन दिखाया कि प्राइसेस जो है वो नीचे की तरफ होल्ड है। 250 को भी मार्केट ब्रेक करता और ज़्यादा डाउन साइड थी, gap up opening, prices strong हुए, स्ट्रेंथ दिखाई और अभी आने वाले टाइम में और ज़्यादा कंफर्मेशन किस लेवल के ब्रेक करने के बाद आएगी वो अभी हम थोड़ा कंसिडर करेंगे। अभी अगर आप इस पैटर्न को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे तो एक डबल बॉटम जैसा एक पैटर्न इसमें फॉर्म हो रहा है। ये भी आपको एक घंटे के टाइम फ्रेम पे भी इतना क्लियर नज़र नहीं आएगा। ये उन ट्रेडर्स के लिए जो थोड़ा सा पोजिशनली गोल्ड में बने रहना चाहते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो गोल्ड के प्राइसेस में सेलिंग, बाइंग और फिर सेलिंग, यहाँ से अगर मार्केट ऊपर जाता है, ये है डबल बॉटम का एक पैटर्न। और प्राइसेस अभी एक इस तरीके का फॉर्मेशन बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ कुछ लेवल है जो ब्रेक होता है तो गोल्ड में एक स्ट्रेंथ के इंडिकेशन आएंगे। देखिए monthly closing, weekly closing, daily closing, ये सारी क्लोजिंग मैटर करती हैं। और गोल्ड के अगर आप इस आ, एक बार चार्ट फॉर्मेशन को देखेंगे तो आपको खुद भी समझ में आएगा कि मार्केट थोड़ा सा एक सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। बिल्कुल हाईएस्ट लेवल पे जो कल का जो एक तरीके से एक टॉप मोस्ट लेवल था, उस पे लास्ट ट्रेडिंग प्राइस का क्लोज होना, और सिर्फ ये यही नहीं कि एमसीएक्स में ऐसा हुआ हो, गोल्ड यूएसडी की भी अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पर भी मार्केट ऑलमोस्ट अपने हाई पे क्लोज हुआ है, गैप अप ओपनिंग के चांसेस हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा रिस्क देखिए हमेशा रहेगा। एक बी टी एस टी का मैंने थोड़ा सा रिकमेंड किया अपने ट्रेडर्स को, तो वहाँ अगर इसके ऊपर मार्केट खुलता है तो आपको वन शॉट में थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि सौ डेढ़ सौ पॉइंट का एक बेनिफिट मिल सकता है। बाकी आप इंट्राडे में क्या करते हैं, इंट्राडे में देखिए अभी तक जिस तरीके की एक मूवमेंट है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट मतलब इतना इजीली नहीं मिल पा रहे हैं। मार्केट जिससे एक कंसोलिडेशन को दिखा रहा है, आप कहाँ एंटर करेंगे कहाँ नहीं करेंगे, रिस्क ज़्यादा रहेगा। और अगर मार्केट में मंडे को ही ओपनिंग इतनी ऊपर हो जाती है तो वो आपके लिए एक बेनिफिट रहेगा।
ठीक है, डबल बॉटम का पैटर्न एक काफ़ी अच्छा साइन अभी इसके लिए बना हुआ है, जिसमें इसने यहाँ पर एक लो प्राइस टच किया, यहाँ टच किया और ये प्राइस अभी धीरे धीरे कंफर्मेशन दिखा रहा है। सपोर्ट मिल चुका है, उसकी कंफर्मेशन आ चुकी है। स्ट्रेंथ कब आ जाएगी, डबल बॉटम कब कंफर्म होगा, उस लेवल की भी अभी हम बात करेंगे। तो अभी के लिए मार्केट में सिर्फ बाइंग के कुछ लेवल्स, कुछ ट्रेड्स नज़र आ रहे हैं। थोड़ा आगे चलते हैं। डेली टाइम फ्रेम यहाँ देखें तो मार्केट में एक इस तरीके का पैटर्न है, नीचे ऊपर नीचे और एक और डिप और फिर मार्केट में स्ट्रेंथ और प्राइसेस यहाँ से टर्न लेने की कोशिश कर रहे हैं। Forty seven thousand nine zero three इसका क्लोजिंग प्राइस है। आपको मैंने पहले भी कई वीडियोस में बताया कि क्लोजिंग प्राइस और लास्ट ट्रेडिंग प्राइस में एक थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो क्लोजिंग प्राइस जो रहा वो forty seven thousand nine hundred three पर रहा। प्राइसेस यहाँ के ऊपर अगर इसी तरीके से मूव करते रहते हैं और इस एक प्राइस को भी ब्रेक कर देते हैं तो मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ बनने लग जाएगी। उन लेवल्स को अभी हम कंसिडर करेंगे। और एक चीज़ और थी कि गोल्ड यूएसडी जो अभी तक निगेटिव बना हुआ था उसमें भी काफ़ी एक पॉजिटिव साइन आने लग गए हैं। इसमें एक दिन निगेटिव का ये साइन बना था, पर ये डबल बॉटम का पैटर्न एक इसे एक स्ट्रेंथ दे गया। बाकी आगे देखते हैं। Weekly time frame, weekly time frame पे मार्केट में अपसाइड डाउनसाइड, ये दो कैंडल नीचे की तरफ आई हैं। ये फाइनल कैंडल एक अपना प्रीवियस जो लो था प्रीवियस वीक का, लास्ट वीक का, वो डाउन साइड में इन्होंने ब्रेक नहीं करा है। मार्केट में एक स्ट्रेंथ बनती हुई नज़र आ रही है। ये अभी टेम्प्रेरी है, प्राइसेस जो हैं वो बहुत स्ट्रांगली अभी अपसाइड मूव नहीं दिखा पा रहे हैं। ठीक है, लेवल्स की अभी हम बात कर लेते हैं। थोड़ा कुछ ज़्यादा मैं इसलिए नहीं बता पा रहा, एक ओपनिंग ज़रूर मैटर करने वाली है अभी। ठीक है, थोड़ा सा एक क्रूड ऑयल का बिहेवियर कैसा रहता है, सिल्वर में एक एक्चुअल स्ट्रेंथ कब आ पाती है, आ, उन सब चीज़ों को अभी हम ध्यान में रखेंगे। और उसके बाद देखिए जब सिल्वर और क्रूड में स्ट्रेंथ आने लगेगी तो गोल्ड की जो स्ट्रेंथ है वो इतनी स्ट्रांग नहीं रह, रह जाएगी। ठीक है, अभी थोड़ा टाइम लगेगा खैर उसमें भी, तब तक गोल्ड की स्ट्रेंथ बनी रह सकती है। पर कहीं पर भी मार्केट में कोई सेलिंग का इंडिकेशन अभी नहीं है। वो कब आ सकता है, कौन से लेवल पे आ सकता है, उनको अभी हम लेकर बात करेंगे। देखिए एक, एक जो स्ट्रेंथ नज़र आ रही है इस अपसाइड में, मार्केट जो है वो पहले सबसे पहले 47,800 को ब्रेक कर चुका है। और अभी अगर हम कहीं पर भी थोड़ा सा एक सेलिंग का एक एटमॉस्फेयर देख पाएंगे तो उसके लिए मार्केट को 47,560 को ब्रेक करना होगा। अदरवाइज़ आपको सिर्फ बाइंग के ट्रेड रखने चाहिए, ऐसा मेरा व्यू है। ठीक है, ऊपर में एक और लेवल है ये डाउन साइड में हो गया। करंट मार्केट में एक स्ट्रेंथ है, ऊपर में एक लेवल है 48,180, ये एक प्राइस है जो मार्केट ब्रेक करेगा तो इस डबल बॉटम की कंफर्मेशन चार्ट्स पे आ जाएगी। फिर मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड और काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ के साथ मार्केट ऊपर के लिए मूव कर सकता है। जहां पर इसका लास्ट रेजिस्टेंस है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है 48,666। ये मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया था, मतलब इस लेवल में कोई चेंज नहीं है। 48,666 इस प्राइस के ब्रेक होते ही यहाँ कहीं पर रहेगा मार्केट में एक रिवर्सल है ये, जो अभी तक की एक वीकनेस या फिर एक साइडवेज ट्रेंड को ख़त्म कर देगा और प्राइसेस जो हैं वो काफ़ी स्ट्रांगली ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे। तो 48,666 आपके लिए एक टर्निंग पॉइंट रहेगा जो एक साइडवेज ट्रेंड को ख़त्म करके या फिर एक वीकनेस को ख़त्म करके एक अपसाइड ट्रेंड में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। और उसके बाद तो हम काफ़ी ऊपर के लेवल एक्सपेक्ट करेंगे। मेरे हिसाब से 50,000 की भी अगर हम बात करें तो कोई गलत नहीं होगा, प्राइसेस उतने लेवल्स हमें चार्ट्स पे दिखा सकते हैं। दूसरी चीज़, USD INR में अभी जिस तरीके की एक स्ट्रेंथ बन रही है वो गोल्ड के लिए काफ़ी सपोर्टिव है, तो इस चीज़ को भी आप इग्नोर ना करें, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।